नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल neetesh pandey में।
नमस्कार साथियों, मैं अभिषेक आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल neetesh pandey में। साथियों, DELED THIRD SEMESTER की इस गणित की क्लास में अभी तक आपने सात कक्षाएँ अटेंड की हुई हैं, जिसमें आपने अनुपात समानुपात से लगाकर चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, ये सब अच्छे से डीपली कवर किया गया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक लगा हुआ है, वहाँ पर जाके आप उन सारी वीडियोस को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको बीजी व्यंजकों की भाग संक्रिया समझाऊँगा, जिसमें आपको सारे कंसेप्ट अच्छी तरह से बताए जाएँगे। तो आशा करता हूँ आप वीडियो के अंत तक बने रहेंगे और अगर अच्छी लगेगी वीडियो तो आप उसको लाइक करेंगे, अपने अन्य मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन बीजी व्यंजकों की भाग संक्रिया।
पिछली वीडियो में आप सभी आप सभी लोगों ने बीजी व्यंजकों का गुणनखंड कैसे निकालते हैं ये सब आपने देखा था, अच्छे से आपने देखा था। आशा करता हूँ आपको समझ में आई होगी वो वीडियो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में लिंक लगा हुआ है, उसको देखें पहले, ठीक है। उसके बाद आज की ये वीडियो चल स्टार्ट कीजिए। इसमें देखिए, सबसे पहले बीजगणितीय व्यंजकों में भाग संक्रिया कैसे की जाती है, यह पूरी यूनिट ट्वेल्व जो है इसी पे बेस्ड है। कैसे करेंगे आइए देखते हैं। इसमें भाग संक्रिया सीख आप सब लोग सीखेंगे। जिसे लिखा है आठ एक्स की पावर तीन को टू एक्स से भाग देना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन बेसिक से आपको अच्छे क्वेश्चन तक कराएँगे। तो दो पार्ट्स में ये होगी वीडियो। पहले पार्ट्स में थोड़ा आ, आपकी बेसिक स्ट्रांग करेंगे, दूसरे पार्ट में अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराएँगे। जैसे आठ एक्स की पावर तीन को हम दो एक्स से भाग देना है, तो सबसे पहले जिसको ऊपर लिखने हैं आठ एक्स क्यूब को ऊपर लिखेंगे, नीचे भाग की जगह बट्टे और टू एक्स, ठीक। अब पावर तीन है, ये अचर पद अचर पद से ही काटते हैं, दो चक्कू आठ, एक्स से काटेंगे, यहाँ पावर तीन है तो एक पावर कट जाएगी, यहाँ पे दो पावर बचेगी, तो बचेगा क्या, चार एक्स स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। एक पावर थी, जब कुछ नहीं लिखा होता तो पावर एक होती, काटेंगे तो यहाँ पे एक पावर कट जाएगी, तीन में से एक गया तो दो पावर बचेगा, ठीक। ऐसे ही अगला प्रश्न देखते हैं, माइनस बीस एक्स की पावर पाँच है, भाग की जगह बट्टा करेंगे चार एक्स, ठीक। कुछ नहीं पावर है तो यानी इसकी पावर एक है, चार से काटते हैं चार पंचे बीस, एक्स से काटते हैं की पावर पाँच की जगह एक्स की पावर चार आ जाएगा, तो आंसर क्या आ गया, माइनस फाइव एक्स की पावर चार, ये आपका आंसर हो गया। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आराम से कीजिए। अगला क्वेश्चन है चौबीस ए क्यूब बी स्क्वायर को भाग देना है तीन ए स्क्वायर बी से, तो चौबीस A square A cube B square को ऊपर लिखेंगे, भाग की जगह बट्टा करेंगे तीन ए स्क्वायर बी, ठीक। तीन से ये काटें, तीन से तीन बट चौबीस, ए स्क्वायर से ही काटेंगे तो पावर तीन है, यहाँ पे एक पावर बचेगी, और ये बी से ये काटेंगे तो यहाँ पे बी की पावर एक बचेगी, ठीक। तो आंसर क्या आ गया, आठ ए बी इसका आंसर आ गया, ठीक। बहुत ही आसान प्रश्न है, आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, सात x square y square z square को भाग देना है चौदह एक्स वाई से। तो सात x square y square z square को ऊपर लिखेंगे अपॉन में चौदह एक्स वाई, ठीक। सात से चौदह को काटेंगे, सात दूनी चौदह, एक्स से ये वाली पावर काटेंगे तो दो पावर कट जाएगी, एक बचेगी। इसमें वाई से पावर कटेंगे तो दो पावर हट, एक, एक पावर बचेगी। आया क्या, ऊपर आया एक्स वाई जेड और नीचे अपॉन में केवल टू आया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप बेसिक सीखिए पहले। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है, बयालीस एक्स की पावर छः वाई की पावर तीन को भाग देना है माइनस सात एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। तो जो पहले लिखा हुआ है उसको हम लिख लेते हैं पहले ऐसे, बयालीस एक्स की पावर छः वाई की पावर तीन अपॉन में माइनस सात एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक। अब देखते हैं सात से पहले ये काटते हैं, सात छंग बयालीस। अब देखिए एक्स की पावर दो है, दो पावर कटेगी जब, तो यहाँ पे चार छः में से दो जाएगी तो क्या कितना बचेगा, चार पावर बचेगी। यहाँ पे वाई स्क्वायर कटेगा तो तीन पावर है, दो कट जाएगी तो केवल वाई की पावर एक बचेगी। आंसर क्या है, ये वाला माइनस लगाइए, छः एक्स की पावर कितनी आ गई, चार और वाई, यही आपका आंसर हो गया। आसान क्वेश्चन हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, माइनस बत्तीस पी क्यूब क्यू की पावर चार भाग देना है आपको माइनस आठ पी क्यू स्क्वायर से। तो माइनस बत्तीस ऐसे लिख लेंगे, पी क्यूब क्यू की पावर चार भाग देंगे, भाग देंगे माइनस आठ पी क्यू स्क्वायर, ठीक। तो माइनस से माइनस कट गया, आठ से काटिए आठ चक्कू बत्तीस, पी से ये काटें, पावर तीन है, एक पावर घट जाएगी तो कितनी बचेगी, दो पावर बचेगी इसकी। क्यू की पावर दो है, चार में से दो जाएगी तो कितनी बचेगी, दो पावर बचेगी। कितना बचेगा, माइनस चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, यही आपका आंसर। ऐसे ही आपके प्रश्न आपके परीक्षा में देखने को मिलते हैं, सिंपल सिंपल, आराम से काट पीट के आंसर ले आइए, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं आपके सिंपल से। अब अगला कंसेप्ट आ गया, चौबीस एक्स क्यूब प्लस इक्कीस एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स को भाग देना है तीन एक्स। तो सबसे पहले हम चौबीस एक्स क्यूब प्लस इक्कीस एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स को लिखेंगे, भाग की जगह पे भाग करेंगे अपॉन तीन एक्स, ठीक है। अब देखिए ये तीन एक्स जो है वो चौबीस एक्स क्यूब का भी भाग करना है, इसको भी भाग करना है, इसको भी अलग करना है, प्लस से अलग अलग हो जाता है।
तो मतलब कि सबके भाग में है, तो हम अलग अलग करते हैं इसको। चौबीस एक्स क्यूब अपॉन तीन एक्स प्लस इक्कीस एक्स स्क्वायर अपॉन तीन एक्स माइनस नौ एक्स अपॉन तीन एक्स, मतलब सबके बटे में तीन एक्स है। आप सबसे अलग अलग हो गया, ये पहले की जैसे बन गया। आप काट दीजिए तीन एकम तीन, तीन आठ चौबीस, एक्स से काटते हैं, यहाँ पावर तीन है, यहाँ पे दो बचेगी। तीन से काटते हैं, तीन सत्ते इक्कीस, एक्स की पावर एक इधर है, ये कट गया, पावर दो एक ही पावर बचेगी। तीन से काटे तीन तीन नौ, और एक्स से एक्स कट गया, बचा क्या, यहाँ बचा आठ एक्स की पावर दो बचेगा प्लस सात एक्स की पावर एक बचेगी माइनस तीन। यही आपकी आंसर है। कहीं भी दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपकी समस्या का निदान तुरंत किया जाएगा। आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं। आठ एक्स स्क्वायर बीस प्लस बीस एक्स की पावर चार माइनस बारह एक्स क्यूब की पावर भाग देना है चार एक्स क्यूब से। तो सबको हम क्या करेंगे, ये जो चार एक्स क्यूब है तो सबको पहले ऐसे लिखते हैं, बीस एक्स की पावर चार माइनस बारह एक्स क्यूब। ये पहला स्टेप जो है इसको हम चार एक्स से ऐसे भाग करते हैं, चार एक्स की पावर तीन है, फिर सबको अलग अलग करते हैं, आठ एक्स की पावर तीन बटा चार एक्स क्यूब प्लस बीस एक्स की पावर चार बटा चार एक्स क्यूब माइनस बारह एक्स की पावर तीन बटा चार एक्स क्यूब। ठीक, यहाँ पे पावर दो है, आठ एक्स स्क्वायर पावर है कितनी, दो पावर है, तो यहाँ पे दो कर लेंगे। तो चार से काटिए, चार दूना आठ, एक्स की पावर दो है, इससे काटेंगे पावर तीन से दो कटेगी तो एक पावर बचेगी। ऐसे चार एकम चार, चार पंचे बीस, एक्स की पावर तीन है, इससे कट जाएगा, चार में से तीन जाएगा, एक पावर बचेगी, चार तीन बारह, एक्स की पावर तीन से एक्स की पावर तीन कट गया, सब कट गया। तो इसमें बचा क्या है, दो बट्टा एक्स बचेगा इसमें, ठीक, प्लस पाँच बट केवल पाँच बचेगा क्योंकि सब पाँच एक्स की पावर एक, पाँच एक्स की पावर एक माइनस तीन, यही आपका आंसर है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बत्तीस x square y z plus x y square z plus x y z square को आठ वाई जेड से भाग देना है। तो बत्तीस x square y z plus x y square z plus x y z square divide करना है एट एक्स वाई से जेड। ठीक, अब देख लीजिए आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, नीचे एक्स वाई जेड है तो हम दिमाग में सोचेंगे कि यार एक्स वाई जेड और कहीं से मिल जाए तो ये कट जाएगा एक्स वाई जेड। तो देखिए अब देखते हैं इसमें भी एक्स वाई जेड है, इसमें भी एक्स वाई जेड है, इसमें भी एक्स वाई जेड है, तो हम कॉमन ले लेते हैं एक्स वाई जेड को। बत्तीस एक्स वाई जेड को कॉमन लेंगे बत्तीस तो पहले से था, एक्स वाई जेड को और कॉमन ले लिया, तो इसमें क्या बचेगा? अब देखिए ध्यान से देखिए, एक्स हमने दो एक्स थे, एक एक्स निकाल लिया, तो यहाँ पे क्या बचा एक्स, और वाई जेड तो पूरा पूरा निकल गया, ठीक। ऐसे ही यहाँ पे एक्स और जेड तो पूरा पूरा निकल आएगा, वाई की पावर दो है तो केवल वाई बचेगा, प्लस इसमें एक्स वाई पूरा पूरा निकल गया, जेड की पावर दो है तो केवल जेड बचेगा, ठीक। अपॉन में एट एक्स वाई जेड ये होगा, तो आठ से ये काटिए, आठ चक्कू बत्तीस, एक्स वाई जेड से एक्स वाई जेड पूरा कट गया। तो आंसर क्या आ गया, चार ब्रैकेट में X plus Y plus Z, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, पाँच एक्स की पावर चार प्लस पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स को भाग देना है पाँच एक्स से, तो पाँच एक्स की पावर चार प्लस पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स डिवाइड करना है पाँच एक्स से, ठीक। तो इसमें क्या करेंगे, अब सबको अलग अलग कर लेते हैं, पाँच एक्स की पावर चार डिवाइड बाई पाँच एक्स प्लस पंद्रह एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई पाँच एक्स माइनस चार एक्स डिवाइड बाई पाँच एक्स, सबको अलग अलग कर लिया। पाँच से पाँच कट गया, एक्स की पावर चार से एक कट गया तो एक्स की पावर तीन बचा, पाँच तीन पंद्रह, एक्स की पावर एक्स से एक्स की पावर दो में से एक जाएगा तो एक बचेगा, और एक्स से एक्स कट गया, और कुछ तो कट नहीं रहा, तो बचेगा क्या, एक्स की पावर तीन प्लस तीन एक्स और माइनस चार बटा पाँच, यही आपका बचेगा, यही आपका आंसर है, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। अगला प्रश्न देखते हैं, चार एक्स की पावर पाँच प्लस पाँच एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स क्यूब प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स की भाग देना है माइनस टू एक्स से, तो हम लिख लेते हैं इसको सोल्यूशन। चार एक्स की पावर पाँच प्लस पाँच एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स की पावर तीन प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स, इसको डिवाइड देना है माइनस के टू एक्स से, ठीक है, डिवाइड दिए। आप देखिए सबको अलग अलग कर लेते हैं, चार एक्स की पावर पाँच डिवाइड बाई माइनस टू एक्स plus पाँच एक्स की पावर चार divide by minus two x plus तीन एक्स की पावर तीन divide by minus two x plus चार एक्स की पावर दो divide by minus two x plus पाँच x divide by minus two x, ठीक। अब काट पीट कर देते हैं, दो एक कम दो, दो दूनी चार, एक्स की पावर एक है, एक कटेगा तो एक्स की पावर चार बचेगा, पाँच से दो कटेगा नहीं, एक्स से कटेगा तो पावर तीन से दो, चार से तीन बचेगी, यहाँ पे पावर दो बचेगी, यहाँ से पावर एक बचेगी और यहाँ से कुछ नहीं बचेगी पावर। तो आंसर क्या आ गया आपका, माइनस का टू एक्स की पावर चार माइनस पाँच प्लस माइनस जो है माइनस हो गया, पाँच बटा दो एक्स की पावर तीन बचा, प्लस माइनस माइनस तीन बटा दो एक्स की पावर दो बचेगा, प्लस माइनस माइनस यहाँ से कट जाएगा दो एक कम दो, दो दूनी चार, यानी टू एक्स बचेगा क्योंकि पावर एक ही है, और प्लस माइनस माइनस का पाँच बटा दो, यही आपका आंसर है। ठीक, तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा सारा अच्छा अच्छे प्रश्न जितने भी हैं। ये आपका बेसिक हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी डिटेल जो भाग संक्रिया है, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं वो कराऊंगा, क्योंकि आपको समझ में आना ज़रूरी है। ये आपको बेसिक हो गया जितना भी था। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी है, जितना भी चीज़ें बताई हैं आपको समझ में आई हैं। तो एक लाइक बन ले लाइक कर दीजिए, अपने अन्य मित्रों तक शेयर कर दीजिए वीडियो को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक अच्छे कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।